Hello everyone, welcome to Kattiz kitchen. आज हम बनाएंगे VEGETABLE KURMA या सागू और SET DOSA, spongedosa. हम सब बनाएंगे सिर्फ 20 मिनट में। हम उसके लिए क्या करेंगे, 20 मिनट में दोनों भी रेडी हो जाए। किस तरह से बनाने से ये सुबह का नाश्ता हो या रात का डिनर हो, फटाफट से तैयार हो जाए, वो देखेंगे हम आज हमारे चैनल में। देख रहे हैं ना, एकदम स्पॉन्जी है। ना हमने सोडा यूज़ किया है, ना ही हमने इनो यूज़ किया है। ये instantdosa है और उसके साथ है VEGETABLE KURMA, बहुत ही टेस्टी वाला। चलो बनाएंगे। फर्स्ट VEGETABLE KURMA के लिए हम ग्राइंड करेंगे कोथिम्बीर जो 1/4 कप जितना है और उतना ही 1/4 कप जितना कोकोनट, ग्रेटेड कोकोनट है। 6 मैंने गार्लिक क्लोव लिया है और 4 हरी मिर्च। अगर तीखा चाहिए तो और 1-2 डाल सकते हो, लेकिन ये तीखा एकदम बराबर था। 6 कैशू नट्स लिया है और थोड़ा सा पुदीने के पत्ते। पुदीने और कोथिम्बीर का पेस्ट बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है हमारे सागू के लिए। मैंने इधर दरदरा पीस लिया है बिना पानी ऐड किए, क्योंकि अच्छे तरह से मिक्स होना चाहिए था। बाद में आप जो ग्लास रख रहे हैं ना, छोटा ग्लास, उससे मैंने आधा ग्लास पानी लिया है और वापस पीस लिया है मिक्सी में। हमारा मसाला तो रेडी हो गया। अब हम एक कुकर में 2 टेबलस्पून जितना ऑयल लेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, जैसे कि आधा स्पून, 2 बे लीव्स और 2 इंच चिनामन लेंगे, दालचीनी। ये 1 मिनट के लिए भून देंगे और उसमें डालेंगे एक ऑनियन। मैंने सिर्फ एक ही ऑनियन डाला है क्योंकि बहुत सारा वेजिटेबल्स रहता है तो सबका फ्लेवर आना चाहिए, उसके लिए मैंने लिया है एक ऑनियंस, रफली चॉप किया है, ऐसे कुछ नहीं कि फाइनली छोटा सा चॉप किया हो। उसमें मैंने आधा कप बीन्स जो काट के रखा था वो डाला है। ये भिगोया हुआ मैंने पीस डाला है, थोड़ा सा था मेरे पास करके कॉर्न्स भी डाला और आधा कप जितना कैरेट डाला। आप चाहे तो कॉलीफ्लावर सब डाल सकते हो, आपके मनपसंद सब्जियां सब डाल सकते हो, बहुत ही हेल्दी रहता है। मैंने एक बड़ा आलू लिया था इसके लिए, वो पोटैटो का पीसेस भी मैंने बड़ा बड़ा लिया है क्योंकि आगे जाके हमें मैश करना है इसको। और उसमें हमने ऐड कर दिया हमारा मसाला। मसाले को 1 से 2 मिनट ही भूनेंगे हम, ज़्यादा नहीं। ये सिर्फ अच्छे से सब वेजिटेबल्स के साथ मिक्स हो जाए उतना ही लिया है। और उसमें मैंने डाल रही हूँ एक ग्लास, जो और करीबन 100 एम एल का ग्लास होगा वो, उतना सा मैंने पानी डाला है। और उसमें मसाले के लिए ज़्यादा नहीं लगता है, आधा स्पून गरम मसाला और आधा स्पून कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर बस, और 1 चम्मच नमक। इसमें ज़्यादा मसाला ही नहीं लगता है क्योंकि हमने पिसा हुआ मसाला भी उसके साथ रखा था और 2 पत्ते और दालचीनी भी डाले थे। सबका मिलके बढ़िया सा टेस्ट आता है। थोड़ा थोड़ा डालिए मसाला, और हमने इसे तीन से चार विज़ल तक कुक करना है। एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं पीस वगैरह भी। तब तक जब तक ये कुकर नहीं होता तब तक हम बैटर कर लेंगे डोसे का। उसके लिए लिया है एक कप रवा, जो नॉर्मल सूजी रहता है ना वो सूजी है, और आधा कप, एक कप रवा के लिए आधा कप लिया है पोहे, कांदा पोहा बनाते हैं ना वो वाला, थोड़ा ज़्यादा वाला पोहा। और उसमें डाला है वन थर्ड कप सोर कर्ड, एक खट्टा है दही। दही खट्टा लेना चाहिए क्योंकि हम सोडा वगैरह नहीं डाल रहे हैं ना, इसलिए खट्टा दही से बहुत ही टेस्ट भी अच्छा बनता है, बहुत ही बढ़िया टेक्सचर भी आता है डोसे का और सॉफ्ट भी बनता है। जैसे आप देख रहे हैं ना, मैं हर बार थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के बना रही हूँ। एकदम फाइन पीसना है और उसके साथ कंसिस्टेंसी भी सही रखना है। इसकी वजह से मैं हर बार जो मेज़र किया था ना कप, जहाँ वो दही का, उसी से मैंने अभी तीन कप जितना पानी डाला है। अभी कंसिस्टेंसी भी सही है और सॉफ्टनेस भी सही है, बिल्कुल बारीक पीसा है इसको। इसको हम एक, एक चम्मच से मैंने कम डाला है, आ, सोचो पौना चम्मच, उतना थ्री फोर्थ स्पून जितना नमक डाला है और उसको मैंने अच्छे से मिलाया है। इससे करीब हम हमें आठ, छः से आठ डोसे बन जाएंगे। अभी मैंने इसको गरम किया है तवे को, उसके ऊपर आधा चम्मच जितना तेल डालूंगी और एक टिश्यू पेपर से स्प्रेड कर लूँगी ताकि वो इवनली ऑयल स्प्रेड हो जाए और हमारे dosa चिपके नहीं। नॉन स्टिक पैन है तो ये स्टेप ज़रूरी नहीं है, मेरे पैन का तो अभी नॉन स्टिक का कोट चला गया है तो मैं ऐसे ही कर रही हूँ। थोड़ा थिक डालिए dosa, जैसे आप देख रहे हैं ना होल्स आना शुरू हो गया है। आ, सोडा और इनो डालने से बहुत सारा होल्स आ जाता है, लेकिन हमने सिर्फ दही लिया है, ना ही इनो लिया है, ना ही सोडा, इसकी वजह से ये थोड़ा होल्स कम आएगा, लेकिन सॉफ्टनेस ने बिल्कुल भी आ, हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, बहुत ही अच्छा सॉफ्ट आ जाएगा। अभी जैसे हमारा dosa रेडी हो गया तो तब तक सच में बोल रही हूँ ये बिल्कुल भी गैप नहीं है टाइम का, जैसे ही रेडी हो गया dosa उतने में इसका भी आ, सीटी होके प्रेशर भी उतर गया था। तो मैंने अभी आप जैसे देख रहे हैं ना पोटैटो को मैश कर रही हूँ एकदम नाइस कंसिस्टेंसी की वजह से। अभी कंसिस्टेंसी भी अच्छा है इसका। अभी आप देख रहे हैं हमारा सागू जो VEGETABLE KURMA भी बन के रेडी हो गया। फटाफट से गरम-गरम dosa बनाओ, चटनी और VEGETABLE KURMA के साथ सर्व करो। Thank you for watching. Subscribe Kattiz Kitchen and comment me if you have any doubts. Press the bell icon to get the notifications. Thank you very much for watching this video. Thank you.